सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेनिंग न्यूस चानल को और बेल आइकन को दबाएगे लेटिस न्यूस सबसे पहले पाने के लिए राफियल मामले में पुनर्विचार याचिका पर सुप्रीम कोट में वहत्वपूर सुनवाई जारी है इस दोरान सरकार की तरफ से अटोनी जनरल केके विणू गोपाल ने कोट को बताया कि जिन दस्तावेजों पर एडवोकेट प्रशान्थ भूशन भरोसा कर रही है वो रक्षामंत्राला इसे चुराए गए है वहीं चीफ जस्टिस ने अटोनी जनरल से कहा कि गलब तरीके से हासल दस्तावेज भी मान्य है इससे पहले विणू गोपाल ने सुप्रीम कोट को बताया कि याची का करता प्रशान भूशन और अन्य लोग चोरी हो चुके दस्तावेजों पर भरोसा कर रही है रक्षा मंतरालाय से चोरी हुए दस्तावेजों का मामला इतना गंफीर है कि उन्हें आधिकारिक गौपनियता अधिनियम के तहत अभी योजन का सामना करना होगा सुप्रीम कोर्ट में जानकारी देते हुए अर्टोनी जनरल ने कहा कि हम इस मामले में क्रुमिनल अक्शन लेंगे सुनवाई के दौरां सुप्रीम कोर्ट ने कहा इस मामले पर हम किसी नए दस्तावेज पर सुनवाई नहीं करेंगे दरसल सुनवाई के शुरू होते ही वकील प्रशांत किशोर ने सुप्रीम कोर्ट में नए दस्तावेज पेश किये जस पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करने से इंकार कर दिया Court ने अटोनी जर्म्दल से पूछा कि जब उन्हें पता चल गया था कि राफियर से जुड़े कुछ दस्तावेश कोरी हो गए हैं तो उन्होंने इस पर क्या करवाहीगी सरकार ने सुप्रीम कोड को बताया कि राफिल डील से जुड़े दस्तावेज के चोरी होने के संबंत में अभी तक FIR दर्स नहीं कराई गई है अगर FIR दर्स कराई जाती तो कई आची का करताओं के नाम भी इसमें शामल हो जाते अगर आपको हमारी ये न्यूस पसंदाई तो इसे लाइक और शाय करें साथ ही अपने व्यूज़ा में कमेंट करके ज़रूर बताएं Daily trending news के report, subscribe करे हमारा चैनल ऐसी ही latest और interesting news के लिए